राजा प्रताप सिंह जी के द्वारा इस किले का निर्माण करवाया गया था। हम लोगों ने इसके अंदर तो कदम रख लिया है, इसका पूरा टूटा हुआ हिस्सा, सिर्फ एक मात्र मोमबत्ती रखी जाए तो पूरे के पूरे कमरे के अंदर रोशनी हो जाती थी। इस किले के अंदर जो ये वाला कुआं बनाया गया है, इस कुएं के अंदर से। हेलो दोस्तों, मैं हूं विक्रम और आज मैं दिल्ली से आ पहुंचा हूं अलवर के एक ऐसे पॉइंट पे जिसका नाम है राजगढ़। और दोस्तों यहां पर आने का हम लोगों का उद्देश्य है एक ऐसा अनटच किला आप लोगों को प्रेजेंट करवाना जो अभी तक आप लोगों की नज़रों से बहुत ज़्यादा दूर था। दोस्तों मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि मेरे पीछे वाले हिस्से में आप यहां से लेकर यहां तक जो पूरा ये हिस्सा देख पा रहे हैं, ये पूरे का पूरा किला है राजगढ़ का किला। और ये वाला किला बना है एक पहाड़ के ऊपर वाले हिस्से पे। आप लोगों को मैं बता देता हूं कि लीगल तरीके से ये वाला जो किला है वो बंद कर दिया गया है और अभी हम लोग यहाँ पे जाएंगे अंदर और अंदर जाके करेंगे इन चीज़ों की बहुत बारीकी से जांच पड़ताल और देखेंगे कि मजबूती को लेकर ये वाला किला कैसे बनवाया गया था राजा प्रताप सिंह जी के द्वारा। तो आप लोगों को मैं ले चलता हूँ इस किले के अंदर वाले हिस्से में, जहां से हम इसको करेंगे बहुत बारीकी से एक्सप्लोर। यहां से हम देख पा रहे हैं कि जो ये राजगढ़ का किला है ये कितनी ज़्यादा ऊंचाई पर बना हुआ है। आप इसको देख सकते हैं इसके इस एंट्री पॉइंट से इसकी चौड़ाई को देखकर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि ये कितने बड़े बड़े पत्थरों के ऊपर, पहाड़ के ऊपर इस किले को बनवाया गया है। और ऐसा माना जाता है कि अलवर डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये वाला जो किला है ये सबसे बड़ा किला है। मैंने आज तक अपनी जितनी भी वीडियोस बनाई हैं उन वीडियोस के अंदर मैंने खुद, अगर मैं पर्सनली रिकमेंड करता हूं तो इतना ऊंचा किला मैंने आज तक कभी भी नहीं देखा है दोस्तों। और आप लोगों को मैं थोड़ा इसके पॉइंट दिखा देना चाहता हूं। यदि आप लोगों को दिख रहे हैं ये वाले पत्थर किस तरीके से सिमेट्री फॉर्मेशन में इनको जचाया गया है, इनकी चौड़ी दीवारें, और ये पीछे वाले हिस्से को अगर हम देखते हैं यहाँ पर तो इसका ये बाहरी डिज़ाइन आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इस बाहरी डिज़ाइन के साथ साथ में आपको इसके कॉर्नर पॉइंट पर जो दिख रहा है ये वाला, इसे कहा जाता था उस समय का वॉचिंग टावर। और ये वॉचिंग टावर क्या काम करता था, यहाँ पे जब हम खड़े होंगे तो हमें यहाँ पे पूरे का पूरा जो ये राजगढ़ का पॉइंट है, जो ये अलवर का डिस्ट्रिक्ट के अंदर पड़ता है, ये पूरी की पूरी जगह हमें यहाँ पे दिखाई देगी। तो अभी हम जा रहे हैं इसके पीछे वाले हिस्से से इसके अंदर, और अंदर जाके देखेंगे कि यहाँ पे हमें और क्या क्या चीज़ दिखाई देती है। तो पीछे वाला जो इसका ये रास्ता है, ये वाला रास्ता थोड़ा सा रिस्की है और यहाँ पे हम लोगों को थोड़ा सा सावधानियां बरतनी ज़रूरी है।
दोस्तों ऐसा बताया जाता है कि यहाँ पे कुछ समय पहले काफ़ी ज़्यादा मर्डर वगैरह के केसेस भी हुए थे, जिस वजह से यहाँ की जो लोकल सरकार है उन्होंने इस किले को, जो इसका मेन गेट है वो बंद कर दिया है। इसलिए हम लोगों को पीछे की तरफ से जाना पड़ रहा है यहाँ पे, और पता नहीं कि इसका प्रॉपर रास्ता कौन सा, लेकिन कुछ स्थानीय बच्चे हैं जो हमारे यहाँ पे मदद करेंगे इस चीज़ को ले जाने के लिए। सो, यहाँ पे आज मैं कुछ करने वाला हूँ मिस्टीरियस और थोड़ा सा खतरों का खिलाड़ी बनने वाला हूँ मैं। वजह बताता हूँ क्यों, क्योंकि इस किले के अंदर जाने का जो एकमात्र रास्ता है ना वो यही है। यहाँ पे हमें जाना पड़ेगा, जैसे कि मेरे से थोड़ी देर पहले एक बच्चा गया, तो इससे हम जाएंगे अंदर और first attempt fail, again try करते हैं। थोड़ा सा पकड़ने में ग्रिपिंग मुश्किल है इसकी, बट जाना है तो ट्राई करना पड़ेगा। ओ भाई साहब, ओह। तो फाइनली हम लोगों ने इसके अंदर तो कदम रख लिया है, अब जाएंगे अंदर और देखेंगे कितना और मिस्टीरियस करना आज बाकी है। तो ये मेरे कैमरामैन अंदर आ गए हैं।
एक मिनट लाइट कर दो, लाइट एक मिनट बैग लिया बेटा, ला लाइट दे दे, लाइट लाते हैं देख। चलो भाई मजा आ गया।
सो अंदर आने के बाद हम लोगों को सबसे पहला यहाँ का जो व्यू है बहुत ज़्यादा सुंदर दिखाई दिया है। ये देख सकते हैं यहाँ पे इस समय के जो बनाए गए पहले के कमरे थे वो यहाँ पे आपको बहुत अच्छे तरीके से देखने को मिलेंगे, और ये आज भी उतनी ही मजबूती से खड़े हैं जितनी मजबूती से ये चीज़ ढाई सौ से तीन सौ साल पहले बनाई गई थी। तो अभी हम जाएंगे ऊपर वाले हिस्से में और वहाँ जाके देखते हैं कि हमें और क्या क्या दिखाई देता है। तो ये इसकी सीढ़ियाँ, लाइटिंग हमने ऑन कर ली है। ये इसका अंदर का व्यू ऊपर आने के बाद में ये देख सकते हैं, ये पॉइंट वही है जहां से बाहर की तरफ देखा जाता था और निशाना लगाया जाता था।
हाँ वही है।
और ये है इसके वो छोटे छोटे मेहराब, ये लकड़ियां जो पहले प्रयोग की जाती थी। और ये काफ़ी ज़्यादा रहस्यकारी, इधर जाना है अपने को। ये कुछ ये भूल भुलैया जैसा नहीं लग रहा,
भूल भुलैया है।
भूल भुलैया ही ना,
हाँ, इसमें अगर कोई अकेला जाए तो खुद तो सकता है।
खो सकता है आराम से अगर कोई अकेला आ जाए तो।
देखो दोस्तों, ये हमारी गाड़ी, हम इतनी ऊंचाई पे आ चुके हैं यहाँ पे।
और ये जो आपके उधर ना,
यहाँ पे यहाँ पे दीवारों पे, यहाँ पे
अरे बेटा ये सब दीवारें चिकनी उसी समय की है, बाद में कराई।
सोने सोने
नहीं उसमें
देखिए भैया सारा व्यू देखो,
सोनों के सोने के खंभों पे वो लगे हुए थे, मतलब
और देखो कलर भी कैसा
कड़ियाँ कड़ियाँ थी इसमें।
हाँ सोने की वो निकाल।
तो ये इसके ऊपर का व्यू बहुत ज़्यादा अच्छा दिख रहा है यहाँ से। और ये सारे का सारा जो कलाकृति है, डिज़ाइन है, टूट फूट है, इसमें किसी प्रकार का कोई भी चेंज परिवर्तन नहीं किया गया है। और अगर आप इस कक्ष को देखते हैं यहाँ पर, तो इस कक्ष के ऊपर वाले हिस्से में देखिए, बीच का हिस्सा टूट चुका है, लेकिन इसके आसपास आपको डिज़ाइन देखने को मिलेगा। और जब हम कक्ष के अंदर जाएंगे तो इस कक्ष के अंदर वाले हिस्से में अगर आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो ये पूरे का पूरा देखिए कितना सुंदर उस समय का ये महल रहा होगा। और ये इसके छत के ऊपर देखो कितना अच्छा डिजाइन बनाया हुआ है। ये ये डिजाइन आज भी इतने सालों के बाद में यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और हम अगर इस चीज को सही तरीके से देखते हैं तो ये बहुत ज्यादा कलाकृति का एक अजब गजब फॉर्मेशन बना हुआ है। काफी सारे लोगों ने यहाँ पे अपने नाम वगैरह लिखे हुए हैं, जो भी यहाँ पे आते हैं घूमने के लिए, टाइम पास करने के लिए, जो भी लोग आते हैं यहाँ पे, उन लोगों ने अपनी पहचान इसको दी हुई है। दोस्तों ये देख सकते हैं आप यहाँ से पूरे का पूरा जो नेचर है वो कितना ज्यादा सुंदर दिख रहा है। ये पहाड़ों के बीच में बना बहुत ज्यादा सुंदर राजगढ़ का किला। हम यहाँ पे जिक्र करते हैं सेवनटीन सिक्सटी सिक्स की, जिस समय राजा प्रताप सिंह जी के द्वारा इस किले का निर्माण करवाया गया था। और आपको मैं बता देता हूं दोस्तों यहाँ पे कि इतना भव्य जो एक किला बनवाया गया था, इसका पूरे का पूरा सपोर्ट किया था उस समय की प्रजा ने, उस समय के लोगों ने। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कि अलवर की जो राजधानी थी वो बनी थी राजगढ़, और आप इसका ये बाहरी व्यू देख पा रहे हैं जो कि बहुत ज्यादा अच्छा है। और अगर हम जिक्र करते हैं इस ऊपर वाले हिस्से की, आप इसके अंदर का डिजाइन देखिए, कलर ग्रीन वाला भरा हुआ है इसके अंदर, ये पिलर यहाँ पे लगाए गए हैं और ये अपने आप में जो राजपूताना शैली के बेसिस पे बनाया गया था। और ये है इसका पूरे का पूरा बाहर का व्यू जो कि बहुत ज्यादा लुभावना है। और आपको मैं सच बताता हूँ, माना जाता है कि राजगढ़ का जो ये एरिया है यहाँ पे गर्मी का टेम्परेचर ज़्यादा होता है, लेकिन इस समय यहाँ पे इतनी ज़्यादा ठंडी हवा चल रही है।
उसका कारण है इसके अंदर होने वाला वो चूने पत्थर का प्रयोग, जो कि गर्मी के समय में हमें ठंडा महसूस करवाता है और ठंड के समय में गर्म महसूस करवाता है। तो अभी बाकी चीज़ों को देखेंगे, अंदर वाले हिस्सों को, कि किस तरीके से ये चीज़ है यहाँ पे बहुत ज़्यादा रहस्यकारी। दोस्तों जिस पॉइंट पे मैं अभी खड़ा हूँ इसे कहा जाता था बुर्ज, यानी कि इस पूरे किले के कॉर्नर पॉइंट पे ये गोल मेहराब के साथ में बनाई गई आकृति को बुर्ज कहा जाता था। और ये वाली जो जगह है ये अपने आप में बहुत ज़्यादा विशाल है, काफ़ी ज़्यादा मजबूती से इसको बनाया गया है कि बड़े से बड़ा हमला भी ये चीज़ आराम से झेल पा सकती है। तो अभी ये वाला जो हिस्सा है इसका, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा कक्ष हमें दिखाई दे रहा है जहाँ पे इनके सैनिक वगैरह रहते होंगे। और इस ऊपर वाले पॉइंट से इनके जो सैनिक वगैरह थे ये पूरे के पूरे शहर पे बहुत अच्छे तरीके से निगरानी कर पाते थे। राजस्थान की इस ऐतिहासिक जगह के अंदर आज इसकी ये वाली हालत देखकर हम लोगों को बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है। जिस व्यक्ति को यहाँ का राजा बनाया गया था प्रताप सिंह जी को, और जब उन्होंने इस जगह को लोगों के सहयोग से बनवाया, वो चीज़ आज के समय में बिल्कुल बर्बर हो चुकी है, टूट चुकी है। और ऐसा मैं अपनी वीडियो के माध्यम से सरकार से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस प्रकार की जो ऐतिहासिक धरोहर है, इस प्रकार की जो प्राचीन हमारे किले हैं, दुर्ग हैं, उनको यहाँ पे मरम्मत करवाया जाए और लोगों के लिए एक टूरिस्ट प्लेस यहाँ पे बनाया जाए। और ये आप देख सकते हैं इसका पूरा टूटा हुआ हिस्सा, सेफ्टी देख सकते हैं कितना ज़्यादा हम लोगों को ध्यान रखना है। और एक क्षण भी हमें नहीं पता कि कब ये चीज़ नीचे की तरफ गिर सकती है दोस्तों। तो यहाँ से हमें बच के थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ना है। इस किले के अंदर घूमते घूमते हम लोगों को दिखाई दिया यहाँ पे रानी कक्ष, और वो रानी कक्ष आज के समय में भी इतना ज़्यादा सुंदर दिख रहा है, उस चीज़ को आप अपनी आंखों से खुद देखिएगा भी। अगर हम जिक्र करते हैं इसके इन वॉल्स का, तो आप यहाँ पे सबसे पहले इन दीवारों पे तराशी गई ये कलाकृति को देखिए। ये सारी की सारी जो कलाकृति है दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा सुंदर है ये। और अभी आप लोगों को ये बड़ी ही खस्ता हालत में दिखेगी, और अगर इसके ऊपर का व्यू देखेंगे तो आपकी आंखें मदमोहक हो जाएंगी। ये ऊपर जो कलरफुल ये दीवार इसकी बनाई गई है और इसमें जो चमकदार व्यू दिया गया है, ये सारे का सारा दोस्तों आज से ढाई सौ साल पहले बनाया गया था। और आप लोगों को मैं बता देता हूं यहां पर कि ये जो अलग अलग प्रकार के चित्रण यहाँ पे लोगों ने खराब कर दिए हैं, ये ये देख सकते हैं किस प्रकार से घुड़सवार के ऊपर ये उनके सैनिक वगैरह और ये सारी चीज़ें उन्होंने यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से बनाई थी, रचित थी।
और ये देखा जा सकता है पूरे का पूरा इनके अंदर बहुत ज़्यादा सुंदर आकृति छापी गई है। और नीचे देखेंगे पूरे का पूरा रानियों का एक बहुत सुंदर चित्रण दिया गया है, ये वाला, ये देख सकते हैं आप, ये रानियों का बहुत सुंदर चित्रण दिया गया है। यहाँ पे अलग अलग प्रकार की आ, कलाकृतियों में जो रानियां हैं इसका एक व्यू दिख रहा है यहाँ पे। और सबसे ज्यादा जो प्रमुख बात है दोस्तों वो ये है डबल शेड के पिलर। और दोस्तों आपको मैं बता दूं ये पिलर कोई आम पिलर नहीं है, पूरे के पूरे संगमरमर के पिलर हैं ये। अगर हम इन पत्थरों को देखते हैं तो ये सारे के सारे वो संगमरमर का स्टोन है जिससे हमारे भारत का ताजमहल बनाया गया था। तो ये देखा जा सकता है पूरे का पूरा व्यू। और ये इसका देखिए रानी कक्ष का ये हिस्सा देखिए आप, ये देखिए कितनी बारीक कलाकृति यहाँ पे। ऐसी कलाकृति को शत शत नमन किया जाता है, ऐसी कलाकृति को तो बहुत ज्यादा प्राउडी फील किया जा सकता है। ये देखिए आप, ये देख सकते हैं यहाँ पे आप। और ये पूरी की पूरी किसी समय की यहाँ पे बहुत सुंदर पेंटिंग रही होगी जहाँ पे रानी वगैरह राजा वगैरह सभा में बैठे लोगों का एक व्यू दिख रहा है यहाँ पे आपको। और ये छत का डिजाइन देखिए आप, नीले कलर के साथ में इस पूरे छत को बहुत अच्छे तरीके से एक सुंदर डिजाइन दिया गया है। ये देखिए आप, वाओ, बहुत ज्यादा खूब चित्रण, हद से ज्यादा खूब चित्रण। आप लोगों ने देखा यहाँ पे कि जो रानी कक्ष है वो कितने सुंदर तरीके से डिजाइन किया गया था। ये उसका बाहरी लुक देख सकते हैं आप लोग। और आपको मैं बताता हूँ दोस्तों, इसकी एक खासियत भी थी। खासियत ये थी कि जो यहाँ पे अंदर मिरर लगाए गए थे, छोटे छोटे कांच के टुकड़े लगाए गए थे, यदि यहाँ पे सिर्फ एक मात्र मोमबत्ती रखी जाए तो पूरे के पूरे कमरे के अंदर रोशनी हो जाती थी। इसलिए उस समय इसको रानी कक्ष के साथ में शीश महल या शीशा महल भी कहा जाता था। और सबसे जो प्रमुख बात आपको मैं बताता हूँ कि यहाँ पे ऊपर की जो कुछ हिस्से में कड़ियाँ लगाई गई हैं, ये कड़ियाँ इसलिए लगाई गई थी दोस्तों, इसकी वजह बताता हूँ मैं आपको कि ये जो पूरे का पूरा खाली इनका प्रांगण यहाँ पे आपको दिख रहा है, इसके पीछे वाला हिस्सा ही अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे भी आप लोगों को ये कुछ कड़ियां लगी हुई दिखाई देंगी। इनका एकमात्र सिंपल सा तात्पर्य क्या हुआ करता था, यदि मान लीजिए उनका कोई छोटा मोटा कोई समारोह किया जाना है और समारोह के समय में बरसात वगैरह हो जाती है, तो उस बरसात के समय में यहाँ पे और वहां पे एक तिरपाल लगाकर उस चीज को रोका जा सकता है। इस प्रकार से हमारे हेड के ऊपर सबसे जो प्रमुख स्तर पर हमारा कलंगी होता है, इसी प्रकार से इस किले का जो कलंगी पॉइंट है, जो सबसे ज्यादा उच्चतम पॉइंट है, वो है ये वाला हिस्सा। तो अभी मैं आप लोगों को ले चलूंगा इस ऊपर वाले हिस्से में, और वहां पे जाने के लिए रास्ता बनता है ये वाला। और ऊपर का जो व्यू है थोड़ा सा देखा जा सकता है, ये पेड़ पौधों को देखा कर थोड़ा सा दयनीय सा तो महसूस बहुत ज़्यादा हो रहा है। और सरकार से मैं बार बार यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस चीज़ में बहुत जल्दी सुधार किया जाए। कांटे इसमें थोड़ा बच के आना।
तो हम आ चुके हैं इसके सबसे उच्चतम वाले पॉइंट पे, जहां पे हमें ये वाला सुंदर इसका एक पॉइंट दिखाई दे रहा है। दोस्तों यहाँ से हम इस पूरे के पूरे इस किले को बहुत अच्छे तरीके से लुक कर सकते हैं। ये वाला हिस्सा और इसके बाद में ये इसका सबसे मजबूत हिस्सा जहाँ पे उसके सैनिक वगैरह विश्राम किया करते थे। यहाँ पे इसके कुछ अन्य कमरे वगैरह बने हुए हैं। ये इसका कुछ ये नीचे का हिस्सा यहाँ पे ग्राउंड का, और ये सामने देख सकते हैं पूरे का पूरा कितना बड़ा है, कितना विशाल है। और इसी प्रकार के दूसरे कलंगी पीछे की तरफ है, लेकिन वो थोड़ी छोटी है, ज़्यादा बड़ी नहीं है वो। और इधर वाले हिस्से को अगर हम देखते हैं तो ये सारा देख सकते हैं पूरे का पूरा किले के अंदर आता है पूरा हिस्सा। अभी हम जाएंगे नीचे और जाएंगे इसके मेन ग्राउंड पॉइंट पे, वहां से जाके इसका लेंगे बहुत सुंदर सा कैप्चर।